तो हमें ये वार्निंग दिखाई दे रही है यहाँ पे, each child in the list should have a unique key prop. तो हमें हर चाइल्ड पे, हर list के चाइल्ड पे हमें क्यों ये की prop ऐड करना चाहिए, ये सजेस्ट कर रही है। तो ये हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि की होती क्या है। Key is a special string attribute you have to include when creating list of element. एक स्पेशल स्ट्रिंग एट्रीब्यूट होती है कि ये हमें ऐड ही करनी पड़ती है जब भी हम कोई list क्रिएट कर रहे होते हैं। क्यों करनी होती है? क्योंकि key gives the element stable identity. ये एक स्टेबल आइडेंटिटी प्रोवाइड करती है हर एलिमेंट के लिए। मान लीजिए यू एल एल आई में जो भी एल आई होगी, हर एल आई को एक यूनिक स्टेबल आइडेंटिटी प्रोवाइड करती है, ठीक है। And key help React identify which item have changed or added or removed. मतलब ये क्या React को जो आइडेंटिफाई करने में हेल्प करती है कि कौन सा हमारे list के आइटम में चेंज हुआ है, ऐड हुआ है, कौन सा नया ऐड हुआ है, कौन सा रिमूव हुआ है, इसके लिए बहुत हेल्प करती है। कि कैसे मैं आपको बताऊंगा। और help in efficient update in of the user interface. User interface में जो अपडेट होता है उसे इफिशिएंटली अपडेट करने के लिए हेल्प करती है, ठीक है। तो पहले हम की देख लेते हैं, इस इशू को रिजोल्व करते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा किस तरह से ये यूजर इंटरफेस को इफिशिएंटली अपडेट करने में हेल्प करती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जाएंगे, सिंपल हमारा ये list कंपोनेंट है, तो यहाँ पे हम जाएंगे, एक की हम लगाएंगे, ये की यूनिक होगी, यूनिक की होगी। तो यहाँ पे एम्प्लॉय में हमारा जो एम्प्लॉय में देखिए आईडी, आईडी जो है ये यूनिक है, ठीक है। तो यहाँ से हम की एट्रीब्यूट यहाँ पे लगाया हमने और डॉट आईडी यहाँ पे लगा देंगे, ठीक। ये आईडी हमने लगा दी। अब जाएंगे हम यहाँ पे और रिलोड करेंगे अपने। अब देखिए जैसे रिलोड किए अब वो एरर नहीं आ रही है, सिर्फ इतना हमें लगाया की और एक यूनिक आईडी हमने यहाँ पे दी, पास की, ठीक है। अब यूनिक नेम भी है, अगर यूनिक नेम है तो हम नेम, नेम भी रख दिया तो भी कोई इशू, देखिए रिफ्रेश किया कोई इशू नहीं आ रहा है। तो ये आईडी यूनिक होनी चाहिए, ठीक। अगर मैं नेम को यहाँ पे दो जगह कर देता हूँ तो देखिए फिर से, फिर से इशू आ जाएगा। क्या? Encounter two children with the same key Rohit, okay. तो यहाँ पे इशू आ गया। तो आपने देखा जैसे मैंने नेम यूज किया था और नेम जो है मेरे यहाँ पे यूनिक नहीं रहे, दो रोहित रोहित दो एंट्री हो गई हैं, तो ये मुझे इशू दे रहा है। तो ये क्या रहना चाहिए, यूनिक रहना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। अब मैं फिर से रिफ्रेश कर दूंगा तो देखिए रोहित रोहित नेम जो है मेरे यहाँ पे डुप्लीकेट आ रहे हैं, लेकिन आईडी वन टू थ्री फोर ये मेरी यूनिक है, तो यहाँ पे ये इशू नहीं आ रहा है, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं कि जिस तरह से हमने एम्प्लॉय यहाँ पे एज ए प्रॉप्स यूज किया है, क्या की को यूज कर सकते हैं। डिस्ट्रक्चरिंग में मैंने की लिया है और यहाँ पे मैंने एक की ले लिया है। अब मैंने सेव किया तो देखिए यहाँ पे इशू आ गया, warning list key is not a prop, trying to access it will result in undefined being return. If you need to access the same value within the child component, you have to pass it to different props. Okay, तो ये कह रहा है कि ये जो की है ये प्रॉप्स नहीं है, ठीक है, ये प्रॉप्स नहीं है यहाँ पे, तो हम इसे ऐसे प्रॉप्स यूज नहीं कर सकते, अदरवाइज ये अनडिफाइंड रिटर्न करेगा हमें, ठीक। तो की को हम एज ए प्रॉप्स अगर हमें चाहिए ही तो हमें इसको एक अलग से प्रॉप्स बना के पास करना पड़ेगा, ये बता रहा है। तो की को क्या है, सिंपल इसी तरह हमारा आइडेंटिफाई करने के लिए list को यूज किया जाता है। तो ये की है, की का हेल्प। अब की किस तरह से हमारी हेल्प करता है जो अपडेट करने के लिए यूआई को इफिशिएंटली, वो इस तरह से कि जैसे भी हम कोई कंपोनेंट बनाते हैं उसका वर्चुअल कंपोनेंट क्रिएट हो जाता है, जब भी उसमें रेंडर हो, कुछ चेंज हो तो वो अपडेट होगा। इस चेंज में अगर मान लीजिए ये हमारा डेटा है और इसमें कोई और एक आईडी में आईडी फाइव यहाँ पे एंट्री आ जाती है, आईडी फाइव एंट्री अगर यहाँ पे आ जाए तो क्या करेगा, इसका वर्चुअल, एक वर्चुअल कंपोनेंट बनेगा रेंडर होने के लिए, फर्स्ट कंपैरिजन के लिए। तो उसमें अगर हम यहाँ पे की यूज नहीं करते हैं तो ये हमारा टोटल जितनी भी एंट्री है, ठीक है, सारे एल आई के लिए वर्चुअल कंपोनेंट बनेगा, ठीक है। लेकिन जो हमारा नया ऐड हुआ है, अगर हमारा नया ऐड हुआ है, हम आईडी रखते हैं, की यहाँ पे लगा के रखते हैं, तो सिर्फ वही वर्चुअल एम्प्लॉय वर्चुअल जो कंपोनेंट होगा उसमें ऐड होगा, ठीक है, वर्चुअल कंपोनेंट में वो ऐड होगा। तो इससे क्या है, हमारा जो प्रोसेस है एफिशिएंटली अपडेट करने का यूआई का, वो फास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो की जो है रिकमेंडेड है, हम हमें यूज ही करनी है, ठीक है, जब भी हम एल I use करेंगे। अब एक क्वेश्चन आता है कि अगर हमारे पास कोई यूनिक है ही नहीं, आईडी भी हमारे पास यूनिक नहीं है, मान लीजिए यहाँ पे आईडी भी थ्री आ रहा है, तो हम कैसे करेंगे, तो हम फिर कैसे इसको करेंगे, हमें तो यूनिक तो की देनी देनी है। तो उसके लिए हम नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं कि कैसे कर सकते हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। Thank you for watching.